तो इस वीडियो में बात करेंगे कि Unicorn Startup Kya Hota Hai और कैसे आप अपना एक Unicorn Startup शुरू कर सकते हो और उसके प्रॉपर्टीज क्या-क्या होते हैं। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं बहुत ही आसानी से। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जैसे आप जानते हैं कि StartupYogis में हम आपको स्टार्टअप के बारे में सब कुछ नॉलेज देते हैं। अगर आप स्टार्टअप स्मॉल बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं इन डेप्थ में, फालतू बकवास या मोटिवेशन नहीं चाहते हैं, तो इस चैनल पे आपको ये सब कुछ मिलेगा। तीन सौ से भी ज़्यादा वीडियोस हमने आपके लिए बनाए हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी या डाउट है, कुछ भी अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें बताएं। हमारी टीम डेफिनेटली उस पर गौर करेगी और आपको मदद करेगी आपके बिजनेस को, स्टार्टअप को आगे बढ़ाने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि यूनिकॉर्न क्या होता है। यूनिकॉर्न जैसे आपका इंद्रधनुष होता है, ऐसा यूनिकॉर्न एक मुहावरे में है, थोड़ा सा अगर मैं कहूँ माइथोलॉजिकल एक कैरेक्टर है जो जिसका एक घोड़ा होता है, सफ़ेद कलर का घोड़ा होता है, बहुत ही बड़ा मस्त दिखने में होता है, तगड़ा एकदम होता है, और उसका सामने एक सींग होता है। जैसे आप यहाँ पे एक सींग देख पा रहे हैं, एक सींग निकला हुआ रहता है, तो उसको कहते हैं यूनिकॉर्न। उसका <laughs> यहाँ से एक सींग नहीं निकलता, उसका एक ही सींग होता है। तो ये राइनोसेरस जैसा होता है पर वो घोड़ा होता है। और Unicorn Startup का मतलब ये नहीं होता है कि कोई घोड़ा बेचता है, घोड़े बेचने वाला स्टार्टअप को Unicorn Startup नहीं कहते हैं। Unicorn Startup का मतलब होता है कि एक प्राइवेटली, पहला कैरेक्टर ये है कि एक प्राइवेटली ओन्ड कंपनी, पब्लिक कंपनी नहीं है जिसका आप स्टॉक मार्केट में जाके शेयर खरीद सकते हो, ठीक है। तो ये एक प्राइवेटली ओन्ड कंपनी है और जिसका वैल्यूएशन, वैल्यूएशन मतलब कंपनी की कीमत, आमदनी नहीं, कंपनी की कीमत वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा है, और या इंडियन भाषा में कहें तो सात हज़ार करोड़ से ज़्यादा है। तो अगर सोचिए कि मैंने, आपने मुझे, मैंने कंपनी शुरू किया StartupYogis प्राइवेट लिमिटेड, और यहाँ पे आपने मुझे वन बिलियन डॉलर डाल दिया, तो मेरा तो भाई वन बिलियन डॉलर का वैल्यूएशन का कंपनी मैंने एक दिन में तैयार कर दिया। तो अभी हमें ये समझना पड़ेगा कि वैल्यूएशन और रेवेन्यू का डिफरेंस क्या होता है। तो वैल्यूएशन और रेवेन्यू के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो आई सेक्शन में आई बटन होगा यहाँ पे, तो उधर मैंने वैल्यूएशन और रेवेन्यू के डिफरेंस के बारे में बताया था। फिर भी मैं आपको एक ब्रीफ बता देता हूँ। वैल्यूएशन और रेवेन्यू में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी आप Unicorn Startup के बारे में बात करते हैं, it is based on valuation not on revenue. तो अगर आप, जैसे मैंने कहा कि StartupYogis प्राइवेट लिमिटेड अगर मैं शुरू करता हूँ आज, मेरे पास कोई प्रोडक्ट, कोई सर्विस नहीं, कोई ऑफिस नहीं है, कुछ नहीं है मेरे पास, ठीक है, और आपने मुझे वन बिलियन डॉलर दे दिया, मेरा कोई कस्टमर नहीं है, कुछ नहीं है, तो कल मैं लोगों को बता सकता हूँ कि मेरे पास वन बिलियन डॉलर मेरे कंपनी में किसी ने इन्वेस्ट किया है, तो मैं एक बिलियन डॉलर कंपनी का मालिक हूँ और मेरा Unicorn Startup है। तो यही है आपका Unicorn Startup। और पर अगर आपका कंपनी वन बिलियन डॉलर रेवेन्यू कमाता है, मतलब मार्केट से उसका सालाना जो इनकम है वो है वन बिलियन डॉलर या सात हज़ार करोड़ से ज़्यादा, तो उसको हम कहेंगे यूनिकॉर्न रेवेन्यू बिजनेस। तो आपने समझ में आ गया कि Unicorn Startup और रेवेन्यू बिजनेस में क्या डिफरेंस होता है। तो Unicorn Startup का फैंसी, इतना फैंसी क्यों है, फैंसी फैंसी बातें हैं ना, इतना कुछ प्रेस में रिलीज मिलता है। तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है जब भी आप सात हज़ार करोड़ रुपये उठाते हो किसी से, तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट आपको कहलाती है और प्रेस में आपको मिलता है बहुत एक्सपोजर की देखो इस, इस कंपनी ने वन बिलियन डॉलर का एक हासिल, मतलब एक बेंचमार्क हासिल कर लिया है। तो आपको जब प्रेस रिपोर्ट में जब एक विजिबिलिटी मिलती है तो आपको ऑब्वियसली ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं, आपके बारे में लोग जानना शुरू करते हैं।
फिर अगर लोग जानेंगे तो आपकी ब्रांडिंग भी अच्छी होगी, ब्रांडिंग अच्छी होगी और उसके साथ साथ जब आपको कोई वन बिलियन डॉलर पैसा दे देता है फिर वो पैसा आप खर्चा कर सकते हो। जैसे अनअकैडमी, बायजू, वाइट हैट जूनियर भर भर के एडवर्टाइजमेंट देते हैं, जोमेटो, स्विगी भर भर के एडवर्टाइजमेंट देते हैं। कहाँ से देते हैं पैसा, कहाँ से आ रहा है? रेवेन्यू से तो नहीं आ रहा है, वो आपका इन्वेस्टर के पैसे से उसको बर्न करके उसको एडवर्टाइजमेंट क्रिएट कर रहे हैं। और जब भी आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, ब्रांडिंग है, लोग आपको जानना शुरू कर रहे हैं, तो लोग आपके लिए काम करना चाहते हैं, आपकी कंपनी के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो आपको अच्छे क्वालिटी के टैलेंट भी मिल जाते हैं और आपके पास क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा है तो उनको हायर करने में आसानी हो जाती है। तो चलिए बात करते हैं इंडियन यूनिकॉर्न्स के बारे में। सबसे पहला बहुत ही अर्ली स्टेज इंडियन यूनिकॉर्न है फ्लिपकार्ट। वो 10 साल 11 साल से भी अभी भी लॉस में ही चल रहा है। तो रेवेन्यू इसमें मैटर नहीं करता, इसमें मैटर करता है आपका वैल्यूएशन कितना है। नेक्स्ट हो जाता है अनअकैडमी। अभी आप देखोगे भर भर के ऐड आता है, आईपीएल में भी ऐड आया था। पेटीएम आपको पता है, रेजर पे रिसेंटली हुआ है, ओयो रूम्स आपको पता होगा, बाईजूस भर भर के ऐड देते हैं उनका भी। These are some of the, बहुत सारे हैं but these are some of the unicorns of India. American जो है वीवर्क है, कैनवा है, ग्रामरली है, अमेरिकन नहीं, कैनवा ऑस्ट्रेलियन है, पर फिर भी बाहर के बाहर देश के हैं। तो अभी चलिए हम बात करते हैं कि प्रॉब्लम्स क्या हो जाते हैं यूनिकॉर्न्स के साथ। प्रॉब्लम्स, प्रोज एंड कॉन्स तो हैं, प्रॉब्लम्स के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे अगर आपने बिलियन डॉलर फंडिंग उठाया फिर भी आपका कंपनी बंद हो सकता है या उसका वैल्यूएशन कम हो सकता है। वीवर्क का valuation more than eighteen twenty I think forty billion dollars का था, वो अभी चार बिलियन है, अब छः बिलियन में आ गया। तो सोचिए कि दस गुना वैल्यूएशन कम हो चुका है। साइनोजन जो आपका एंड्रॉयड का एक रिप्लेसमेंट बन रहा था, ऑल्टरनेटिव बन रहा था, वो भी बंद हो चुका है। और इससे क्या होता है कि जब आपका कंपनी बंद हो जाता है या वैल्यूएशन कम हो जाता है तो उसका लॉस ऑफ कैपिटल हो जाता है, जिन्होंने इन्वेस्ट किया है उनका लॉस हो जाता है। और अगर पैसा आपके पास खत्म हो गया तो फिर जॉब बहुत लोगों की चली जाती है, और जॉब चली गई तो इकोनॉमिकल लॉस होता है। आपने कंपनी खोला, आपने दस वेंडर के साथ काम किया, उनको बताया कि मेरा इतना बड़ा कंपनी, आप अपना स्टॉक बढ़ाओ, फिर आपका कंपनी बंद हो गया तो बाकी जो वेंडर आपके साथ काम कर रहे थे, कस्टमर जो आपके साथ काम कर रहे थे, उनका जो धंधा है वो भी इकोनॉमिकली अगर मैं लॉन्ग टर्म अगर सोचूं तो उनका भी बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। और इससे इन्वेस्टर का ट्रस्ट कम हो जाता है, या जो भी बिजनेस में आ रहा है उसका ट्रस्ट कम हो जाता है, क्योंकि उसको लगता है कि भाई इसने तो मेरा शेंडी लगा दिया, वो भी मेरा अगर शेंडी लगा देगा तो मैं क्या करूंगा, मेरा तो पैसा डूब जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और अगर आप सोच रहे हैं कि अगर आप अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, जो यूनिकॉर्न आप बनाना चाहते हैं, तो इन चीज़ों पर आप थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं, बहुत सारे आइडियाज़ भी है। तो यहाँ पे आप नोवेल आइडिया में काम कीजिए। नोवेल आइडिया मतलब जैसे व्हाट्सएप हो गया या ऐसा कुछ चीज़ है जो लोगों को बहुत ही, लोग उसको कंज्यूम करेंगे, लोग जानेंगे उसके बारे में या इंटरेस्टेड होंगे, जैसे व्हाट्सएप है, सबको यूज़ करता है। तो ये एक नोवेल आइडिया हो जाता है कि आप उसमें वीडियो शेयर कर सकते हो, फोटो शेयर कर सकते हो, व्हाट्सएप कॉल कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, कुछ भी शेयर कर सकते हो, कम्युनिकेट कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। और यहाँ पे नेक्स्ट हो जाता है कि बिजनेस, बिजनेस जो इकोनॉमी, इकोनॉमीज ऑफ स्केल के साथ काम करते हैं। इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब जितना आप प्रोडक्शन बढ़ाओगे आपका खर्चा उतना कमेगा, मार्जिन उतना बढ़ेगा। जैसे रिलायंस पेट्रोकेमिकल का है, प्राइवेटली नहीं है बट फिर भी मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि वो जितना पेट्रोल रिफाइनरी बनाने में हज़ार, दो हज़ार, बीस हज़ार करोड़ रुपए खर्चा होता है, पर पेट्रोल रिफाइनरी जब आप शुरू करते हैं, जितना आप रिफाइन करोगे उतना ज़्यादा पैसा है। प्रोडक्शन लेवल आपने जितना बढ़ाओगे उतना आपका इकोनॉमीज ऑफ स्केल आपका मिलता है। फ्लिपकार्ट भी वैसे ही वहाँ पे लाखों लाखों सेलर्स हैं, करोड़ों करोड़ों बायर्स हैं, तो ये एक फ़ायदा हो जाता है। और अगर आपके पास कोई आईपी है या सीक्रेट है, जैसे गूगल का है, उसका एल्गोरिथम किसी को पता नहीं है, तो अगर आपके पास ऐसा कुछ चीज़ है, ट्रेडमार्क, पैटेंट ऐसा कुछ है, तो वो आपको मदद करेगा एक यूनिक बिजनेस तैयार करने, उसके ऊपर आप एक बिजनेस शुरू कर सकते हैं। जैसे फार्मा कंपनी जो होती है, मैक्सिमम आपका आईपी, सीक्रेट्स या पैटेंट के ऊपर करोड़ों अरबों रुपए कमाती है। नेक्स्ट हो जाता है कि कोई भी बिजनेस जिसको आप आईपीओ की तरफ लेके जा सकते हैं। आईपीओ मतलब जिसका आप स्टॉक एक्सचेंज में बीएसई हो, एनएसई हो, कोलकाता स्टॉक एक्सचेंज हो, एनवाईएसई हो, वहाँ पे आप अपने कंपनी का मालिकाना हक लोगों तक बेच सकते हैं, आम आदमी तक बेच सकते हैं। तो वो अगर आप ऐसा बिजनेस शुरू करते हैं जो आईपीओ की तरफ आप लेके जा सकते हैं, तो उसके chances of becoming a unicorn startup is much much higher. तो इसी तरीके से आपको इस वीडियो में पता चल गया कि किस तरीके से आप अपना एक Unicorn Startup शुरू भी कर सकते हैं। थोड़ा आइडिया मैंने आपको दे दिया है, स्टेप बाय स्टेप अगर आपको फॉलो करना है तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको StartupYogis में बहुत सारे वीडियोस हमने बनाए हैं जो आपको मदद करेगी। और उसी के साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो फिर लाइक कीजिए, सब शेयर कीजिए, कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हमें बताइए। और दस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं, आपकी मदद चाहिए, दस हज़ार तक थोड़ा जल्दी लेके जाइए हमें, ताकि हम एक साथ ग्रो कर सकें। और उसी के साथ साथ अगर आपको फ्री गाइड चाहिए अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, शुरू करने के लिए, ग्रो करने के लिए, तो स्क्रीन पे दिए गए लिंक पे जा सकते हैं, इसका या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, वहाँ पे आपको फ्री गाइड एक मिलती है जिस जो आपको मदद करेगा आपके बिजनेस को वैलिडेट करने को, बिजनेस आइडिया को वैलिडेट करने को, ताकि आप आसानी से अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकें और एक सफल Startup Business शुरू कर सकें।